जैसे कि आज हम आपको इस आई ड्राप के उपियोग के बारे में बताएंगे इस आई ड्राप का उपियोग आख में कौन सी दिक्कत कौन सी परिसानी हो जाने पर डॉक्टर के द्वारा ये आई ड्राप डालने के लिए आख में दिया जाता जैसे कि इसका उपयोग आख में सूखापन की कमी को दूर करने के लिए उपयोग किया जाता है यह एक ऐसी इस्तिती है जिसमें आपकी आखें अपनी नमी बनाए रखने के लिए परियापत आसू नहीं बना पाती है या कम्प्यूटर के सामने लंबे समय तक बैठने या फिर दवा या पानी या परियावरिक इस्तितियों के कारड़ ये हो सकता है या ड्राप आपके आँखों को नम करता है और जैसे कि आँखों में सूखापन के कारड होने वाले जलन, जलन के साथ हो रहे दर्द को आराम देता है जैसे कि हमारे आइज में डिसकंपर्ट फील हो रहा है, डिजनेस फील हो रहा है, या फिर बलरनेस की समस्या हो रहा है कई बार क्या होता है ड्राइनेस ज्यादा हो जाता है लेटर समय बिलर लगने लगता है जैसे कि हम फोन चलाते हैं या फिर लेटाप चलाते हैं ज्यादा टाइम तक चलाते हैं अपने देखा होगा आखों में लाली सपड़ जाता है वहाँ पर खुजली की समस्या हो जाती है redness आ जाता है, ऐसा लगता है उसके उसाद से चिड़ चिड़ा पंसा हो जाता है तो इन सब समस्या में doctor के दोरा ये drop डालने के लिए आख में दिया जाता है अगर आपको ये सब दिक्कत है तो आप ये drop उपियो कर सकते हैं लेकिन ये कोई भी ड्राप आप उपयोग करने से पहले आप एक बार अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपरक करके फिर कोई ड्राप आप अपने आख में डालें। क्योंकि dryness की condition में क्या पता आपके आख में कोई और दिक्कत है कोई या फिर कोई और परेसानी या फिर आपके आख में कोई और समस्या है तो आप इस drop का उपयोग ना करें इस drop के side effect जान लेते हैं जैसे कि अगर यह drop आप अपने मर्जी से उपयोग करेंगे तो आपके आखों में धुदला दिखाई देगा आख से आसू आ सकता है रेडनेस की संभाव ना हो सकती है वहाँ पर खुजली सा हो सकता है तो ये कुछ इसके साइड एफेक्ट होता है जो देखने को मिला है जैसे कि ये ड्राप जब डॉक्टर के दोरा में नहीं निकलना है आपको फून नहीं चलाना है टीवी नहीं देखना है लपटाप नहीं यूज करना है तो ये ड्राप डालने के बाद में आप लेट जाएं लेटते टाइम आप जैसे कि सुबा आप दोबून फिरसाम को आपको दोबून डालना होता है इसके लावा अगर आपको दिकत कोई परसानी है तो आपने डॉक्टर या फार्मासिट से संपरक करके फिर कोई दवा आप लें कोई भी दवार कोई भी ड्राप आप अपनी मर्जी से उपयोग ना करें वीडियों सिर्व नॉर्मल जानकारी के लिए है